नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पीएम मोदी की हाई लेवल मीटिंग में पाँच सूत्रीय प्लान। देश में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की वरिष्ठ अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक समाप्त हो गई है। बता दें, इस बैठक में कोरोना वायरस के बढ़ते प्रकोप से संबंधित मुद्दों और कोरोना के वैक्सीनेशन अभियान की समीक्षा की गई। हालातों पर चर्चा करते हुए प्रधानमंत्री मोदी ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि कोरोना पर काबू पाने के लिए समुदाय की जागरूकता और इसकी भागीदारी सर्वोपरि है और कोविड नाइन्टीन प्रबंधन के लिए जन भागीदारी और जन आंदोलन जारी रखने की आवश्यकता है। बता दें, कोरोना से बचाव के लिए छह से चौदह अप्रैल तक देश भर में एक विशेष अभियान चलाया जाएगा। इसमें सौ फीसदी मास्क का इस्तेमाल, व्यक्तिगत स्वच्छता और सार्वजनिक स्थानों, कार्यस्थलों पर स्वच्छता कितनी आवश्यक है, इसके बारे में लोगों को जानकारी दी जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार पूरे राज्य में मौसम साफ और शुष्क रहेगा। बता दें, राज्य के पूर्वी और दक्षिणी जिले साहिबगंज, गोड्डा, पाकुड़, दुमका, देवघर, जामताड़ा, गिरिडीह, धनबाद, बोकारो, पूर्वी सिंहभूम और पश्चिमी सिंहभूम में सबसे ज़्यादा गर्मी पड़ने की आशंका है। इस जिलों में अधिकतम तापमान अड़तीस से उनचालीस डिग्री सेल्सियस तक रिकॉर्ड किया जा सकता है। वहीं अन्य जिलों में भी अधिकतम तापमान छत्तीस से सैंतीस डिग्री सेल्सियस के बीच करीब रिकॉर्ड किया गया है। झारखंड के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा सात तक के बच्चों की ऑनलाइन कक्षाएं पाँच अप्रैल से शुरू। झारखंड के सरकारी विद्यालयों में पढ़ने वाले कक्षा सात तक के बच्चों की ऑनलाइन कक्षाएं पाँच अप्रैल से शुरू होगी। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग द्वारा इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। बच्चों को व्हाट्सएप के माध्यम से ऑनलाइन लर्निंग मटेरियल भेजा जाएगा। इसके लिए राज्य से लेकर विद्यालय स्तर तक ग्रुप बनाया गया है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने कक्षा आठवीं तक के बच्चों को बिना परीक्षा ही अगली कक्षा में प्रमोट करने का निर्देश दिया है। झारखंड में लॉकडाउन लगाने पर सीएम हेमंत की राय। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य में कोरोना संक्रमण के बढ़ रहे मामलों पर चिंता जताते हुए कहा कि वैक्सीन लेने के साथ ही सतर्कता का भी पूरा ख्याल रखना होगा। कोरोना संक्रमण को हल्के में नहीं ले। लोगों से अपील की कि वे सरकार व प्रशासन के तमाम दिशा निर्देश का पालन करते हुए सहयोग करें। समस्या का समाधान लोगों के हाथ में है, सरकार मार्गदर्शन कर सकती है। उन्होंने भरोसा जताया कि संक्रमण के पहले चरण में जिस प्रकार लोगों ने गंभीरता का परिचय दिया है, दूसरे चरण में भी यही उम्मीद है। सीएम ने कहा कि राज्य सरकार समय व परिस्थिति का ख्याल रखते हुए जल्द फैसला करेगी। जिला प्रशासन का आदेश अपनी जगह है, लेकिन लोग कोरोना से बचने के लिए जरूरी सावधानी बरतें। मधुपुर उपचुनाव में पोस्टल बैलेट से वोट दे सकेंगे कोरोना मरीज। मधुपुर उपचुनाव में कोरोना के मरीज पोस्टल बैलेट से भी वोट दे सकेंगे। कोरोना के संभावित मरीज भी इस माध्यम से मतदान कर सकेंगे। भारत निर्वाचन आयोग ने इस संबंध में निर्देश जारी कर दिए हैं। संबंधित मतदाताओं के अनुरोध पर रिटर्निंग ऑफिसर के सत्यापन के बाद इसकी अनुमति दी जाएगी।
विशेष अभियान के पहले दिन बयासी हज़ार पाँच सौ पचहत्तर लोगों को वैक्सीन। कोरोना टीकाकरण को लेकर रविवार से शुरू हुई दूसरे विशेष अभियान के तहत पहले दिन बयासी हज़ार पाँच सौ पचहत्तर लोगों को कोरोना का टीका लगा। बता दें, इसमें अस्सी हज़ार एक सौ चौरासी लोगों का पहली डोज का टीकाकरण हुआ, जबकि तेईस सौ इक्यानवे को दूसरी डोज का भी टीका लगाया गया। रविवार को राज्य के विभिन्न जिलों में हुए टीकाकरण में अस्सी हज़ार एक सौ चौरासी लोगों को पहली डोज लगी, जिसमें अस्सी हज़ार लोग पैंतालीस से अधिक आयु के हैं। सीएम हेमंत की अपील, सरकार के निर्देशों का पालन करें। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि कोरोना संक्रमण पर सरकार की पूरी नज़र है, समय व परिस्थिति के अनुसार सरकार आदेश जारी करेगी। उन्होंने आम लोगों से अपील की है कि वह सरकार के कोरोना से जुड़े निर्देशों का सख्ती से पालन करे और वैक्सीन जरूर लगवाए, संक्रमण को हल्के में न ले। उन्होंने ये बातें मेडिका अस्पताल में रविवार को मीडिया से कही। अठारह उन्नीस को किसान महापंचायत। किसान मजदूर आंदोलन के समर्थन में झारखंड के नागरिक समाज, जन संगठनों और सामाजिक संगठनों की ओर से गठित एकजुटता मंच 18 अप्रैल को जमशेदपुर और 19 अप्रैल को खूंटी में किसान की महापंचायत आयोजित की जाएगी। इसमें संयुक्त किसान मोर्चा के राकेश टिकैत, दर्शन पाल सिंह, गुमनाम सिंह, बलबीर सिंह और अखिल भारतीय किसान सभा के जुड़े किसान नेता शामिल होंगे। यह जानकारी रविवार को विनोद कुमार की अध्यक्षता में संपन्न हुई भिन्न जन संगठनों, सिविल सोसाइटी और सामाजिक संगठनों की बैठक में दी गई। छत्तीसगढ़ में हुए नक्सली हमले को लेकर झारखंड में विशेष अलर्ट। छत्तीसगढ़ के बीजापुर में हुए नक्सली हमले के बाद झारखंड में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। बता दें, झारखंड में नक्सल अभियान में लगे जवानों को विशेष सतर्कता बरतने की हिदायत दी गई है। झारखंड से सटे उड़ीसा और छत्तीसगढ़ बॉर्डर पर विशेष निगरानी रखी जा रही है। झारखंड पुलिस के आईजी अभियान सह पुलिस प्रवक्ता अमोल वी होमकर ने बताया कि झारखंड में भी नक्सलियों के खिलाफ कई स्थानों पर अभियान चलाया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में हुए नक्सली हमले में जवानों को जिस तरह से ट्रैप किया गया, इसे लेकर पुलिस मुख्यालय के तरफ से अभियान में लगे जवानों को विशेष सतर्कता बरतने की हिदायत दी गई है। बता दें कि बीजापुर के तर्रेम थाना क्षेत्र के सिलगेर के जंगलों में शनिवार को पुलिस नक्सली के बीच मुठभेड़ में 22 जवान शहीद हो गए थे। झारखंड में सात सौ अठासी नए मरीज मिले हैं, जो रांची से चार सौ छियालीस, बोकारो अड़तालीस, चतरा एक, देवघर आठ, धनबाद सत्ताईस, दुमका तैंतालीस, पूर्वी सिंहभूम चौरानवे, गढ़वा तीन, गिरिडीह पाँच, गोड्डा चार, गुमला सात, हजारीबाग एक, जामताड़ा उन्नीस, खूंटी तेरह, कोडरमा पंद्रह, लातेहार तीन, लोहरदगा तीन, पाकुड़ एक, पलामू तीन, रामगढ़ आठ, साहेबगंज सत्रह, सिमडेगा ग्यारह, पश्चिमी सिंहभूम से आठ मरीज मिले हैं। बता दें, झारखंड में आठ मरीज की मौत हुई है, जो रांची से पाँच, बोकारो एक, धनबाद से दो मरीज शामिल हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख सत्ताईस हज़ार दो सौ छियालीस है। वहीं एक लाख बीस हज़ार आठ सौ बहत्तर मरीज स्वस्थ हुए और ग्यारह सौ तीस की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस बावन सौ चौवालीस है। बता दें, भारत में एक लाख तीन हज़ार सात सौ चौरानवे नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पैंसठ हज़ार एक सौ बत्तीस है।